कि स्वानमश्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त मिक्की अरोडा आपका छोटा भाई और आज मैं एक नई वीडियो आपके साथ दुबारा ले आया हूं क्योंकि कुछ कंटेंट चला माइंड में कि एक बार आपसे ये भी बात शेयर करी जाए कि आपने थमनेल तो देख लिया होगा कि न्यू यूट्यूबर भूल कर भी ना करे ऐसी गलती सबसे बड़ी प्रोब्लम जो मैंने फेस करी है अभी कुछ टाइम में वह ये देख रहा हूं कि न्यू यूट्यूबर से अब मेरी बात होना शुरू हो गई है क्योंकि अब दोस्ती बढ़ गई है New YouTubers से भी बहुत से New YouTubers है जो अब हम लोग अपस में Messages बगेरा भी करते हैं देखते हैं वो अपने भी जो है राए शेयर करते हैं भी शेयर करते हैं कि हमारे Mind में क्या चल रहा है और कैसे है तो मैंने अक्सर मैंने यह देखा कि जो हमारे नए यूट्यूबर्स है जैसे मैं भी हूँ मैं भी अभी हाली में भी मैं जॉइन करा हूं तो मैंने यह देखा कि YouTube है एक्षयल में क्या है वह चाते कि कितने जल्दी क्योदे में fantastic कि भूट मुट सारा तत्थ है यह है कि इतने सारों से बात उती है रात रात बर बाद चलती है मेरी सबसे टेलीग्राम चैनल ए़ वाटसेप ग्रोपे है बहुत सारे YouTube सब जो है जुटने लग गए मिलने लग गए तो मैंने देखा कि अकसर ने सब माइंड में जो है ना तूचार topics है जो सब के माइंड में चलते हैं वो topic ऐसे है कि वह यह चाहते हैं कि वह हम ऐसा क्या करें कि हम जो है बस है आज हमने YouTube YouTube चैनल बना लिया है और बस कल परसो तरसो तक हमारा जो चैनल है ना मॉनोटाइस हो जाएगा अब देखो यूट्यूब वही वाली बात आ जाती है कि छोटा प्लेटफर्म तो नहीं है ना कि एक और दो दिन में हम जो है सक्सेस ले लेगे मिल भी जाती है सितारे बुलन्द होगे तो सब कुछ मिल जाता है पर साथी साथ मेहनत भी है आपकी मेहनत करती है कि आप किस लेवल से मेहनत कर रहे हैं उसके बाद आपको जो है उस में उस्ससारे यूटुबस मैं भी हूं समें शामिल कि हमने यह चीज देखी कि जो ने यूट्यूबर से हैं उसके साथ सबसे बड़ी प्रॉबलम भी आती है कि हम चैनल जो है स्टार्टिंग में हम क्या करे हम मतलब क्या बेस करे हम चैनल का कि हम बहुत है हम जो है कैटेगरी क्या चोस करे अब मैं भी उस चीज में हूँ आप देखो कि पहले मेरी बिटिया की क्या बलते वीडियोज है इस चैनल के अंदर फिर उसके बाद मैंने व्लोग शुरू करे जो क्या बलते हैं हम जैसे टूरिस्ट व्लोग से हम जैसे वरिंदा बन गए और भी दो तीन जगा जाते हैं तो वहां पर बना लेते हैं और फिर अब दिमाग में यह चल रहा कि यार इसकी जगा कुछ और बनाओ पस मेरा इतने सारे यूटीमर्स जो मेरी अभी रात पर सो तो चार दिन से जो बात हो रही है Is अरे भाइयों यह बीस पचिस पचास इन वीडियों देआ कुछ नहीं होने वाला सबसे बड़ी बात है है आप यह मा前 में रखोगी यार हमने जो है कॉंटेंट जो है ना वो रेगुलर अपडेट करना है किसी भी टॉपिक पे हो हाँ रीजन यह है देखो स्टार्टिंग में केटेगरी चूस करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि यार सबसे बड़ी बात है कि पता नहीं होगी वही व शेयर करो पब्लिक के साथ हो सकता है कि वह क्वालिटी जो आपको अच्छी लग रही है वह सकता है वह क्वालिटी पब्लिक को अच्छी ना लग है देखो जो बात है वह सच्चा ही है तो इसलिए आप जो है स्टार्टिंग में क्या करे मैं तो अपनी राय दे रहा हूं आ स्टार्टिंग में क्या करें आप कोशीश करें कि प्रेंडिंग कॉंटेंट जो है वो आप डाले किसी से रिलेटेड आप अब इस समय मतलब अगर व्लोग से रिलेटेड कुछ अच्छा चल रहा है तो आप फ्लोग इंग करें तो पहुत सी चीज़े हैं जो आप इस लेवल स से आप शुरुबात करें और बहुत से मेरे पास कल पर सो मेसीजिज आए वे थे कि भया आपने तो 135 वीडियो डाल ली है और मैं व्यूज भी देख रहा हूं आपके जो सब्सक्राइबर है अभी मेरे ख्याल से 115 के लगबग है और आपके जो व्यूज है वो धीरे धीरे धीर मेरे जो है व्यूज भी आपके बढ़ रहे हैं अब बहुत सी एक-डो वीडियो है जिसके अंदर मेरे 500 भी है बहूच सी वीडियोज है जिसके अंदर मेरे अभी जो अभी मैंने रिसेंटली वीडियो जाली है उसके अंदर मेरे ख्याल से दोसो धाई सो के लगबग जो मेरे जो है वियूज आ गए है तो देखो मैं आपको बताओं क्या है रिजन कि मैं कोशिश यह कर रहा हूं कि मैं रेगुलर जो है एक वीडियो जो है अपटेट क्यों देखो अगर आप यह सोच रहे हो कि मेरी जौब है ठीक है और मैं जौब छोड़के मैं यार यूट्यूब में घुज़ओं आप खुसो मगर आप यूव अपनी जौब को जो है ना वह भी आप लैप्स मत करो क्यों क्यों क्योंकि यार देखो मैं आपको क्लियर बात यूट्यूब इसको हमें क्या बलते हैं एक लैवल पे प्रैक पे लाने में हमार को जो है बहुत टाइम लग सकता है देखो यह तो सोचल मीडिया की पावर है कोई बड़ी बात नहीं है आपका कंटेंट किसी को समझ आगे ना तो रातो रात रातो रात आप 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 आज वीडियो अपलोड करोगे और सुबह उटके देखोगे कि अरे यार यह क्या हो गया मेरी वीडियो तो इतनी वाइरल होगी मगर यह भी आप एक्सपेक्ट करके चले कि यार आप वीडियो आपने यह सोची थी कि मैं डालूंगा और मेरे को मतलब दो से तीन से मतलब दो से सरी कि चार घंते के आप छोड़ो एक दिन कि एक दिन में आप यह सबने लगे यह डियार मेरी वीडियो प्राफिदел पर पर permitted तो आजाएगे मगर आप देखना आप जिस वीडियो से आप एक्सपेक्ट करके बैठेगे ना उसी वीडियो में आप निराश हो जाएगे ये मैं आपको एक अपना एक्सपेलियों सेयर कर रहाँ ठीक है ना तो कहने का मतलब है यार देखो बहुत सारे यूट्युबर्स जो है बाई बहुत बहुत नहीं बने है दिन रात मेहनत कर रहे हैं तो बस मैं आपको यही करूँगा यार कि आपना बस मेहनत करते रहू याई मैं अपना घर पी बैटता हूं और मैं पूरा दिन आ भाईया वो करता हूं लगवाले 10 सालों से चाँ कर रही है सभी है यहाँ कवी बिस थीख है ऐस सितारे नहीं काम करते तो ठीच है वो छोड़ दिया Whatever कोई ऐसी प्रोब्लम सोगई थी करमें भी कुछ तो मैं क्या करा मैं शेयर मार्केट में आ भी बैठ रहा है घर पर बढ़ की काम होता है पहले मैं सारी markets में काम करता था कॉमिटिसी में भी करता था एक्वाटी में भी करता था ठीक अब यह जो आपने सुना भी recently crypto ट्रेंड में आ गई थी तो मेंने अभी कुछ टैम पहले मैंन은 crypto में भी क्या बोलते इंवेस्टमेंट कर दी तो थोड़ा सा हमारी यह गौर्मेंट पॉलिसी जा गई जिसके चक्कर में जो है क्रिप्टो से मुस्ली जो ट्रीडर्स है वो निराश हो गए है क्योंकि 30% सर्विस टेक्स लगा दिया बोड़ी सारी चीज़ें लगा दिये तो इस चक्कर में जो है यह थोड़ी सी दिक्कत हो गई है तो मैं बस यह आपको बताना चाहूंगा कि इस समय आप क्या करो आप जैसे भी है आप कोशिश करो कि जो पॉलिशी है ना क्रिप्टो की जो है इस समय बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है जो ट्रेडर्स को तो सारे निराश हो गए है और लिटरली मैंने भी बहुत अच्छा पैसा लगा दिया था और वो सारा जो है पैसा अभी जो है बहुत जादा माइनस में चल रहा है तो थर और यह थो ख्यर मार्केट का ट्रेंड यह इसमार्केट कर निचे रिएसा कि जह कभी मार्केट यह तो नीँजबेज मार्केट है कभी नीचे है तो कभी आप है तो इस सक्र में garlic मैं तो खेल घर पी रहता था तो मैंने बड़े टाम देखा पहले में बहुत करता था एक बहुत अच्छा यूट्यूबर एक भाई हमारा उसका नाम है नित्या के स्पोर्ट यूट्यूब चैनल है उसका आप उस भाई को देखना मैं कहा रहा हूं सच में वो डाउन टू अर्थ बात करता है और लड़का जो है न वो जैनुली डाउन टू अर्थ है उसको आप लगेगा कि यारनी सच में वो लड़का भी न बहुत अच्छी बाते करता है अच्छे टॉपिक्स पर बात करता और कभी भी आपको ना गुम्राह नहीं करेगा तो आप एक बार अब उसका चैनल भी आप देखना बहुत बढ़िया है मुझे बढ़िया लगा मैं भी उसको मैं भई नए यूट्यूबर से यही बोलूँगा कि यार आप ना इस पर डिपेंड मतों ना भी आप जो कर रहे हो ना उसको करते रहो आपको एक गंटा दो गंटा डाही गंटा जितना भी मिलता है ना आप कोशिश करो उसमें ना एक एक बढ़िया सी एक वीडियो बनाओ तेके ना जितना भी टाइम मिलता आप आदा एक दो गंटे उसके अंदर एक बढ़िया सी वीडियो बनाओ कोशिश करो यूट्यूब पे लेटेस्ट ट्रेंडिंग वीडियो डालो उस केटेगरी की वीडियो बनाओ जो इसमें ट्रेंड में चल रही है एक वीक के अंदर same day दो दिन के अंदर अंदर में जो भी वीडियो अप्लोड्स हुई हो यूट्यूब पे उस पे आप focus करूँ मगर आप मैं आपको बिल्कुल ये बात नहीं वो करूँगा उस भाई के लिए भी मैं बोलूँगा तीन-चार निमेर से ये बात करी कि मैं ना काम छोड़ देता हूं और पूरा दिन जो है मैं यूट्यूब पे रहता हूं आप यार ये काम ना बात में करना है जब एक बार आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए आपको लगे कि आपके जो सब्सक्राइबर्स है वो बढ़ गए है आपके जो क्या बलते व्यूज आओर जो है वाच टाइम जो है आपके सारी चीजे जो है अप टू डेट हो गई है जिससे आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है आपका एक अर्निंग लेवल बन गया है उसके बाद आप ना कोशिश करो तब भी मैं नहीं कहूंगा कि आप पहले अपने काम को छोड़ो अगर आपको लगता है कि यार आप ही सिंगल परसन है घर में कमाने वाले या कोई ऐसी बात है तो आप कभी भी ये गलती मत करना आप सबसे पहले जो है आप अपना अर्निंग एक पैसिव इंकम बनाओ जब आपकी पैसिव इंकम चालो होज़े जब आपको लगे कि यार उस पैसिव इंकम से एट लास मेरा एट लेस मेरा जो है घर जो है ना वो चलना शरूब उसके बाद आपना कुछ भी करो उसके बाद आप फुल टाइम में कर रहा हो कि जिससे आपको लगता है कि यार आपकी जो आपको वीडियोज में ना बनाने में आपको जो है बहुत मदद करेगे इस लेवल से जो आपको इंस्रुमेंट से ही वह आप सारी चीजे लेगे ठीके ना तो भाई सक्सेस जो है ना इतनी इसली नहीं मिलती और यूट्यूब प है कि आपको जो है ना रोज मेहनत करनी यार बढ़िया लेवल पर मेहनत करो अच्छे अच्छे कंटेंट्स ढूंडो और वीडियोज बनाओ थम्नेल एक्ट्रेक्टिव करो हाँ एक चीज और बताता हूं आपको यूट्यूब भी जो है ना वह आपको जो हेल्प करता है ज मैसेज छोड़ता है जिसके अंदर वह आपको बता देता है कि यह मैसेज आपका डाउन जा रहा है या अगर आप जा रहा है तो उसके अंदर लिखाएगा कि मतलब वेरी गुट से लिलेटिट वीडियो ऐसे कुछ आएगा लिखा हुआ और डाउन जाएगा तो आपको वह बता देगा कि CTR जो है वह आपका जो है पढ़िया नहीं है आप अपने थमनेल को इंप्रूब करो या आप अपने टाइटल्स को जो है आप उसको इंप्रूब करो उसके अंदर चेंजिस लाओ जिससे जो है आपकी जो वीडियो है वह ओल्रेडी मतलब एक अच्छे सर्च लेवल पे सर्च इंजन पर आजए तो यूट्यूब भी आपको जो है टाइम टू टाइम जैसे ही आप वीडियो अप्लोट करते हैं आपको वह एक इंडिकेशन जरूर देता है कि आपकी जो वीडियो है आपकी वीडियो में दम तो है मगर आपकी वीडियो जो है इस वीडियो में कोई वीडियो जिलीट नहीं करूंगा जिस दिन आपके भाई का भी चैनल मोनेटाइज होगा तो डेफिनिटली आप को मैं यह चीज पताऊंगा कि आप मेरी पुरानी वीडियो देखना क्योंकि नहीं ऐसे ऐसे चैनल पर ऐसे चैनल के यूट्यूबर्स को द बना ही हुगा है छोटा मोटा ठीक है ना तो कोशिश करो ठीक है आप उनसे इंस्पायर ओ इंस्परिशन लीजी कि आप देखो आज वह भाई जो सीडियो पर बैटके भी वीडियो बनाते थे और आज आज वह उन्होंने एक एक करोड रुपे का जो है अपना घर बना लिय ठीक है तो ऐसा नहीं है हर छीज़ जो है पॉसीबल है बस फरक कि एक कि तो आप अपने इसको खोलो ठीक है ना और दूसरा जो है आप मेहनत करो तो ये बात definitely है पस मेरा सबसे बड़ा यही चीज थी कि आपको वीडियो में ये बताना था कि ये जो वीडियो बनी है ना जो मैं थमनेल था उसके अंदर ये mention जो था ना कि भई ये जो भूल कर मत करना ये चीज़ है तो भई नहीं कर नहीं परसो नहीं तरसो नहीं ठीक है ना कभी न कभी तो आप देखना आपकी वीडियो जो है बड़ी आ लेवल प्रोजेक भी तीन मीने भी अगर आप वीडियो जे एक वीडियो डालते हो एक वीडियो भी अगर आप डालते हो तीन मेनी वीडियो डालते हो तो नब्बे दिन होते हैं नब्बे दिन के अंदर मैं कहता हूं अगर आप मैं कहता हूं दस दिन आप छुटी भी ले लो असी वीडियो आप अपलोड कर दोगे तीन मेने के अंदर और जब आप रेगुलर वीडियो अपलोड करोगे ना वीडि बाई वीडियो आपकी जो इंप्रोव्मेंट होती रहेगी आप देखेगे कि यार पुरानी वीडियो में आप देखना मेरे बहुत सी चीजी है बैक म्यूजिक नहीं था ठीक है बड़ी सारी चीजे जो मैंने निव वीडियो में अपडेट करी है तो यही एक फाइदा है कॉ रेगुलर अगर आप इस चीज़ को आप अपडेट करते रहेगे ना तो आपकी हर चीज हो की होजएगी और प्लीज जिनोंने मेरी पुरानी दो तिन वीडियो नहीं देखी है ना तो एक बार वो वीडियो देखना जिसमें मैंने सब फोर सब निव यूट्यूबर्स के ल है आपके लिए best of luck ठीकिंदा असो बैस्ट ओफ लग आप success होगे यह मैं कही ऑर इस चीज से होगे बस आप जो है एक बार अपनी वीडियो पे रेगुलर रहो बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाओ थमनेल बनाओ बढ़िया एक ट्रेक्टिव जो है थमनेल बनाके एक टाइटल बढ़िया साथ दो उसके बाद आप अपलोड कर दो बस ये काम रोज करते रहो और आपका काम हो जब आपका चैनल मॉनिटाइज हो जाए जब आपकी एक पैसिव इंकम बनना शुरू हो जाए आपको ये एक शेयरिटी हो जाए कि भईया मैं आपने घर से रिलाक्स हो गया ठीक है तो प्लीज गाइस थैंक यू सो मज वीडियो सौरी बहुत लंबी हो गई आज और बस मे प्रवोट करिए और इसको आप शेयर करिए सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए कमेंट कीजिए अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के अंदर आप इसको शेयर सब्सक्राइब जरूर कराएगा थैंक यू सौ मज गाइस मिलते हैं अकली वीडियो में